हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को बेबी कुशन बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए आपको कपड़े की दो पीस लेनी होगी और दोनों कपड़े की लंबाई चौड़ाई आपको सेम लेनी होगी। तो ये मैंने दो पीस कपड़े का लिया है और इन दोनों को मिला करके हमें कुशन बनाना है। तो सबसे पहले इन दोनों कपड़े की ये प्रिंट अगर है तो प्रिंट को एक साइड कर लेना होगा, जिससे हमारा प्रिंट एक नीचे एक ऊपर ना हो। तो मैंने प्रिंट को देख करके इस तरह से कपड़े को रख लिया है। अब सबसे पहले इसको बीच से हम फोल्ड करेंगे। यहाँ से देखिए मैंने कपड़े को फोल्ड कर लिया है। अब इस पर हमें निशान लगाना होगा। तो कुशन की साइज़ भी थोड़ा सा छोटी बड़ी होती है, आपको जितना बड़ा कुशन बनाना हो आप बना सकती हैं। वैसे ये कुशन थोड़ा बड़े साइज़ का है। तो यहाँ से हमें पाँच इंच पर निशान लगाना है। तो यहाँ से देखिए मैंने पाँच इंच पर निशान लगाया है। थोड़ा सा मैंने एक्स्ट्रा लिया है क्योंकि सिलाई के लिए हाफ़ इंच लेना होगा, तो इसलिए मैंने साढ़े पाँच के लगभग पर निशान लगा दिया है। अब यहाँ का निशान हमें छः इंच पर लगाना है, तो यहाँ भी हम सिलाई के लिए एक्स्ट्रा लेंगे। तो साढ़े छः इंच पर मैंने निशान लगा दिया है। यहाँ पर चौक का कलर कपड़े से मैच कर रहा था तो इसलिए निशान पता नहीं चल रहा था, तो मैंने दूसरा चाक चेंज कर लिया है। अब यहाँ पर देखिए इन दोनों निशान को फिर से मैंने दोहरा दिया है और इन दोनों को एक दूसरे के साथ इस तरह से मिला देना है। फिर यहाँ पे कॉर्नर के पास से हमें निशान लगाना है, तो ये निशान हम दो इंच की दूरी पर लगाएंगे। दो इंच पर यहाँ से इस साइड लगा देंगे और ऊपर की साइड से इस तरह से लगा देंगे और इसको हम गोलाई की शेप में निशान को कंप्लीट कर देंगे। तो यहीं तक हमें निशान को ख़त्म कर देना है। अब इस पर हमें कपड़े की कटिंग करनी होगी। फ़िलहाल यहाँ से हम लंबाई भी चेक कर लेंगे। तो लंबाई मैंने नौ इंच रखी है। थोड़ा सा हम यहाँ से नीचे की साइड से कट कर देंगे, जो थोड़ा सा नौ इंच से ज़्यादा है, क्योंकि कपड़ा थोड़ा सा नीचा ऊँचा है इसलिए। तो यहाँ से देखिए मैंने निशान को लगा दिया है। अब यहाँ से हम कटिंग करना स्टार्ट करेंगे। तो इस तरह से मैंने कुशन की कटिंग को कंप्लीट कर लिया है। ये कटिंग करने के बाद अब हमें इस पर एक और निशान लगाना होगा, जो कि हमें बीच में निशान लगाना है, जहाँ पे हमें बेबी का सर रखना होता है। तो सबसे पहले यहाँ से देख सकती हैं कि साढ़े पाँच इंच यहाँ की लंबाई है और यहाँ की लंबाई जो है वो साढ़े छः इंच है। और कुशन की ये टोटल जो लंबाई है वो हमें हमने नौ इंच रखी है यहाँ की लंबाई। तो आप चाहें तो इससे थोड़ा सा छोटा भी कुशन बनाना चाहें तो हाफ हाफ इंच चारों तरफ से कम कर सकती हैं। अब यहाँ का जो निशान लगाना होगा वो हमें यहाँ से पहले दो इंच पर निशान लगा लेना है। तो यहाँ से पहले हमने दो इंच पर निशान लगा दिया है। अब यहाँ से हमें पाँच इंच ऊपर निशान लगाना होगा। अगर कुशन आपका छोटा है तो यहाँ पे आप चार इंच पर निशान लगा सकती हैं। वैसे ये कुशन बड़ा है तो इसलिए देखिए मैंने पाँच इंच पर निशान लगाया है। अब यहाँ की चौड़ाई भी हम तीन इंच रखेंगे, ढाई से तीन इंच।
तो इस तरह से देखिए मैंने निशान इसको भी लगा दिया है, ढाई इंच की दूरी पे मैंने लगाया है। अब यहाँ से इसे इस तरह से निशान को चौकोर शेप में कर लेंगे और फिर यहाँ से हम गोलाई का शेप देंगे। तो इस तरह से निशान लगाना काफ़ी इजी हो जाता है। तो ये निशान मैंने एक साइड लगा लिया है। अब इस निशान को हमें दूसरी साइड भी उतारना होगा जिससे हमें सेम साइज़ का निशान मिल जाए। तो इसलिए हम कपड़े को इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और यहाँ से हम इस तरह से निशान को उतार लेंगे। बिल्कुल हल्का सा मालूम होगा, उसको भी आप दोहरा लेंगे तो ये सेम साइज़ का हो जाएगा। तो यहाँ से कैमरे में देखने पे पता नहीं चल रहा है, वैसे मैंने निशान को इस तरह से दोहरा लिया है। तो ये वाला निशान भी हमारा कंप्लीट हो गया है। अब इस निशान को लगाने के बाद अब सबसे पहले हमें लेना होगा इसके साइड के लिए फ्रिल बनाना है, तो उसके लिए हमें कपड़ा लेना होगा। ये साइड में चारों तरफ से हमें लगाना होगा। तो अब उसके लिए ये मैंने एक लंबाई में कपड़ा तैयार किया है, इसमें काफ़ी जॉइंट भी है। अगर आपके पास पूरा कपड़ा हो तो आप बगैर जॉइंट का भी यूज़ कर सकती हैं। तो इस तरह से कपड़े को डबल करके इसकी लंबाई नाप करके आपको दिखा देती हूँ कि कितनी लंबाई का मैंने कपड़ा लिया है। तो इस कपड़े की लंबाई है सैंतीस इंच। इसी कपड़े से हमें फ्रिल बनाना है, तो एक साइड से हमें इसे फोल्ड कर लेना है। इसको पहले हम साइड में रखेंगे। पहले इस कपड़े को हम एक साइड से इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और दूसरी साइड से हम चुनट बना लेंगे पूरे कपड़े में। तो एक साइड से फोल्ड करके एक साइड से चुनट बना के तैयार कर लेना है। तो देखिए इसको मैंने बना करके तैयार कर लिया है, पूरी लंबाई में मैंने इसको बना लिया है। चुनट थोड़ा सा हल्का हल्का है तो इसको सिलाई के वक्त इसको हम डिप करते जाएंगे जगह जगह से। आप चाहें तो एक ही बार में इसको थोड़ा सा डीप चुनट बना सकती हैं। तो अब सबसे पहले हम इसमें से एक कपड़ा लेंगे कुशन वाला और एक कपड़ा हम निकाल लेंगे इस पर फ्रिल लगाने के लिए। एक कपड़े को हम साइड में रखेंगे। तो सबसे पहले अब ये फ्रिल को हम यहाँ से लगाना स्टार्ट करेंगे और इस तरह से हम घुमाते हुए पूरे गोलाई में यहाँ तक हम सिलाई लगा लेंगे। अगर एक्स्ट्रा कपड़ा हो तो कट कर दें या पूरा आ जाए तो इस तरह से सिलाई कर दें। तो देखिए मैंने चुनट को एक्स्ट्रा करके कपड़े को पूरा मैंने इसी में स्टिच कर दिया है। मैंने इसमें से कपड़े को कट नहीं किया है। तो इस तरह से देख सकती हैं कि हमारी फ्रिल जॉइंट हो चुकी है। अब इसको फिर से वापस से हम अंदर इस साइड कर देंगे। इस तरह से करने के बाद फिर दूसरे वाले कपड़े को लेंगे और इसी के ऊपर हम रख लेंगे। इस तरह से रखने के बाद चाहे तो आप पिनअप कर सकती हैं, चाहे तो इसी तरह से पूरे एक साइड से दूसरी साइड तक हमें सिलाई लगा लेना है। तो देखिए मैंने इस पर सिलाई लगा ली है। इस तरह से मैंने सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है। अब इसको हमें वापस से सीधी साइड पलटना होगा। तो इस तरह से देख सकती हैं कि इसको मैंने सीधी साइड पलट दिया है। सीधी साइड करने के बाद अब जो मैंने बीच का निशान लगाया है यहाँ पर हमें कुछ लगाना होगा। चाहे तो इस तरह का आप फोम लगा लें, चाहे तो आप कॉटन ही लगा सकती हैं, जो आपकी मर्ज़ी हो। तो मैंने सेम साइज़ का इसे कट कर लिया है। अब इसको हम अंदर इस तरह से रख लेंगे।
बिल्कुल निशान के साइज़ से हम इसको यहाँ पे रख करके सेट कर लेंगे। इस तरह से सेट करने के बाद दोनों कपड़े को हम इस तरह से सेट करेंगे। हमें कपड़ा इधर उधर नहीं हटने देना है और फिर वापस से हम इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे जो मैंने निशान लगाया है। तो देखिए मैंने निशान लगा करके उस पर सिलाई भी लगा ली है। निशान मैंने पहले से लगाया था और सिलाई मैंने बाद में लगाई है। अब ये मैंने ढेर सारा कॉटन लिया है। इस कॉटन को हम साइड में फिल करेंगे दोनों साइड से। तो पहले एक साइड से हम इसको अंदर डालेंगे। जिस तरह से हम कॉटन को अंदर डालते जाएंगे तो हम उसको ऊपर की साइड से भी और इस तरह से हम इसको एडजस्ट करते जाएंगे। और एक साइड से डालने के बाद फिर दूसरी साइड से हम इसको इस तरह से खींच लेंगे और फिर वापस से हम इस कॉटन को इसमें इसी तरह से फिल करते जाएंगे। अगर एक साइड से पूरा नहीं हो सका तो आप दूसरी साइड से भी इसको फिल कर सकती हैं। तो अब मैंने दूसरी साइड से इसको फिल करना शुरू किया है। तो इसी तरह से हम जितने कॉटन की ज़रूरत होगी हम इसके अंदर फिल करते जाएंगे। तो इस तरह से देखिए मैंने इसको सेट कर लिया है पूरी तरह से, ये हमारा कॉटन इसमें फिल हो चुका है। अब इसके बाद हमें वापस से नीचे की सिलाई करनी है। तो नीचे की सिलाई हमें चाहे तो इसे ही अंदर फोल्ड करके सिलाई कर लें, लेकिन मैंने इसकी साइज़ से पट्टी कट की है। इस पट्टी को हम यहाँ से जॉइंट करेंगे, इस तरह से रख करके इस पर एक सिलाई से जॉइंट कर लेंगे और फिर वापस से हम पट्टी को सीधी साइड पलट करके इस तरह से पट्टी की शेप में इसको सिलाई करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए हमारा प्यारा सा कुशन बन के तैयार है। मैंने नीचे की साइड की पट्टी की भी सिलाई कर ली है। इस तरह के प्यारे प्यारे से कुशन की वीडियो हमारे चैनल पे और भी पड़ी हुई हैं, आप जाके उसे भी विज़िट कर सकती हैं। तो I hope कि यह बेबी कुशन की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे LIKE करें, SHARE करें, हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे किसी अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।